Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say,
Okay guys, grocery सब कुछ रख दिया मैंने। आज मुझे मैंगोज मिले हैं Fortinos से, मैं बहुत
गुड मॉर्निंग गाइस, मैं अपनी ब्यूटीफुल मॉर्निंग अच्छे से ब्रेकफास्ट से शुरू करूँगी। आज मैं फ्रूट्स में मिल ले रही हूँ पपाया। मोस्टली मैं फ्रूट्स खाती हूँ अपने ब्रेकफास्ट में, सम टाइम मैं स्मूदीज़ लेती हूँ, कभी भी टी और कॉफ़ी से अपना ब्रेकफास्ट नहीं करती। एंड uh, आज मैं बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। एंड इसके बाद मैं जाऊँगी वॉक करने एंड फिर मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं अपने फ्राइडे को कैसे एंजॉय करने वाली हूँ, क्या-क्या करने वाली हूँ, ईच एंड एवरीथिंग आपके साथ शेयर करूँगी। So stay tuned for that.
Hey guys, welcome or welcome back to my channel. If you're new here, my name is Sonia. So welcome to my channel. Today is Friday and uh, अगर आप मुझे बहुत देर से वॉच कर रहे हो तो आपको पता होगा फ्राइडे मैं क्या करती हूँ, थर्सडे क्या करती हूँ। ईच एंड एवरी डे का जो वर्क है मैंने डिवाइड किया हुआ है अपने अकॉर्डिंग। उससे क्या होता है, uh, मैं ऑर्गेनाइज रहती हूँ, मेरी हर एक चीज़ टाइम पर हो जाती है। एंड थर्सडे मैं क्लीनिंग करती हूँ। आज है फ्राइडे। फ्राइडे अगर आपको पता है मैं क्या करती हूँ तो let me know in comment section down below. आज फ्राइडे है, ग्रोसरी करने चलते हैं, थोड़ा सा फन करते हैं, स्टोर में जाते हैं, कुछ लेकर आते हैं खाने के लिए। फ्रिज मेरी एम्प्टी हो चुकी है, कुछ नहीं है उसमें, फ्राइडे तक एम्प्टी हो जाती है। <laughs> सो, चलो चलते हैं स्टोर में एंड फिर मैं आपको मिलती हूँ बाद में। एंड आज बहुत अच्छा दिन है, बाहर मैं आपको दिखाती हूँ, क्विक व्यू देती हूँ। हाय माय क्यूटी बाई मामा मंचकिन, एंड दिखाती हूँ कि बाहर कितना अच्छा है।
This guys, clouds कितने अच्छे लग रहे हैं, बहुत अच्छा है वेदर बाहर। सो, मुझे बहुत अच्छा लगता है जे जो नेचुरल थिंग्स मैं देखती हूँ एवरी डे, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। एंड धूप है एंड मैंने टेबल भी बाहर रख लिया था, आपने देख लिया होगा। एंड वो रखी है मैंने Trampoline, वो भी आपने देख ली होगी, उसके रिव्यूज़ भी देख लिए होंगे। एंड चलो चलते हैं।
सी गाइस, बाहर कितना अच्छा है, बहुत अच्छी धूप निकली है एंड बाहर जाने में मज़ा भी आएगा। तो चलो चलते हैं स्टोर।
एंड सबसे पहले मैं आ गई हूँ इन शॉपर ड्रग मार्ट। मुझे चाहिए थे थोड़ा सा sunscreen and skin care products. And अगर आप चाहते हो मेरा स्किन केयर रूटीन देखना तो let me know in a comment section down below, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। एंड अब हम करेंगे ग्रॉसरी, एंड ग्रॉसरी करने के बाद मैं आपको स्ट्रेट मिलूँगी घर में।
आज मैं Fortinos से ही सारी ग्रॉसरी करूँगी, then मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि Fortinos से क्या क्या लेती हूँ।
एंड अभी अभी आई हूँ, बहुत टायर्ड हो चुके हैं, बहुत सारे स्टोरों में जाना पड़ता है, आपको पता ही है। एंड अब मैं ग्रॉसरी करके घर आ गई हूँ। अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं ग्रॉसरी में क्या क्या लेकर आई हूँ। चलो चलते हैं किचन में एंड दिखाती हूँ।
सबसे पहले मैं लज़ानिया को बॉईल होने को रख दूँगी। मल्टीटास्क वर्क होता रहेगा, बाद में कुकिंग करेंगे।
कि मैंने ग्रोसरी को क्लीन कर लिया है। मैं विनेगर लेती हूँ, टिश्यू पेपर लेती हूँ, उससे क्लीन कर लेती हूँ। सो, आज मैं क्या लेकर आई हूँ Fortinos से, ये है raspberry, blackberry, blueberries and blueberries, strawberries. So मैं बेरीज़ ज़्यादा लेकर आना लाइक करती हूँ क्योंकि मैं इससे डिज़र्ट्स बनाती रहती हूँ। एंड शेयर किया था कि बेरी से डिज़र्ट आप कैसे बना सकते हो। एंड जी मैं लेकर आई हूँ वेजिटेबल ब्रॉथ, इससे मैं बनाऊँगी सूप। सो जल्दी ही आपके साथ शेयर करूँगी कैसे बनाती हूँ। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ कैरेट जूस।
नेक्स्ट मैं ऑर्गेनिक चेरी टमाटोज़ लेकर आई हूँ। मोस्टली Fortinos से सारा कुछ मिल जाता है ऑर्गेनिक अगर लेना हो तो। एंड नेक्स्ट मैं ब्लैक डायमंड की वाइट चीज़ लेकर आई हूँ, यही मैं यूज़ करती हूँ on a pizza on everything. And next ये है पाइनएप्पल, इससे मैं स्मूदी बनाती हूँ सुबह सुबह अपने ब्रेकफास्ट में। एंड ऐसी सैलड की किट्स लेकर आती हूँ। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ रसमलाई, डिज़र्ट में खाने के लिए कभी कभी। एंड मोस्टली मैं फ्रूट्स को यूज़ करती हूँ एंड फ्रूट से ही डिज़र्ट बनाती हूँ। नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ बहुत सारा सैलड, ऐसे सैलड की किट्स मैं लेकर आना लाइक करती हूँ। मोस्टली Fortinos से ऐसी किट्स मुझे अच्छी लगती हैं। एंड बहुत सारा सैलड, क्योंकि हम फर्स्ट प्लेट सैलड ही लेते हैं। नेक्स्ट मैं स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का यॉगर्ट लेकर आई हूँ, इससे मैं ओवरनाइट बनाती हूँ oatmeal. And next another salad bag, and ये है थ्री चीज़ की पाउचेज एंड इसे आप फ्रीज़र में रख सकते हो। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ डेट्स, ये बहुत अच्छी डेट्स है, इसे ट्राई करना, ये बहुत सॉफ्ट होती हैं एंड बहुत अच्छी होती हैं। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ मैंगोज़। एंड पहली बार मुझे Fortinos में ऐसे केसेस में मैंगोज़ मिले हैं। मोस्टली आप एक दो ऐसे इंडिविजुअल ले सकते थे, बट now वो कैरी करते हैं इन केसेस, तो मैं थ्री केसेस लेकर आई हूँ। I am so happy with it. And mostly मुझे कॉस्को जाना पड़ता था मैंगोज़ के लिए, एंड अब Fortinos में आ गए। आप चेक कर सकते हो अगर आप भी लाइक करते हो मैंगोज़ को खाना। ये है मेरे फेवरेट मीठे वाले ऑरेंजेस एंड ये है एप्पल एप्पल्स एंड ये है ग्रीन पेयर्स। एंड जो ऑरेंजेस मैंने आपके साथ शेयर किए हैं वो मीठे वाले ऑरेंजेस हैं, उसको आप छिल उतार कर खा सकते हो, वो बहुत अच्छे लगते हैं। एंड ब्रेड लिया मैंने प्लेन एंड बनानास एंड ये है आलमंड मिल्क एंड है zero percent milk for my coffee. And ये मोची, ये टाइप ऑफ आइसक्रीम है।
एंड बच्चों ने इसे ट्राई करना था, सो मैं उनके लिए लेकर आई हूँ। एंड ये अच्छी है, ट्राई करना अगर करना चाहते हो तो। नेक्स्ट बच्चों ने लिए हैं स्नैक्स, वो ऑर्गेनिक आयल से ही लेते हैं Fortinos से, बहुत अच्छे अच्छे वहाँ से मिल जाते हैं। एंड uh, आप ट्राई करना। सो ये बहुत लाइक करते हैं जे वाली बार्स जो होती हैं एंड मेड गुड्स के जो स्नैक्स होते हैं बहुत ही अच्छे एंड हेल्दी होते हैं। एंड ये सब बच्चों के लिए। नेक्स्ट मैंने लिया है केचप एंड नेक्स्ट मैंने लिया है ओट का फ्लावर। इससे मैं अपने मफ़िन बनाती हूँ जो मैं अपनी टी के साथ, सॉरी कॉफ़ी के साथ लेती हूँ, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी shortly in a separate video in a detail. And ये है वेजी क्रैकर्स, चिप्स एंड ये है veggie meat ball and shortly मैं आपके साथ शेयर करूँगी इसकी रेसिपी। मैं ट्री हट का शिया शुगर स्क्रब लेकर आई हूँ, ये बॉडी का स्क्रब है। एंड ये मैं बॉम सॉस लेकर आई हूँ। My mom in England she said उनको वहाँ नहीं मिलती, मुझे उनकी याद आ गई, उन्होंने मुझे बोला था। ये बहुत अच्छी सॉस है, इसे मैं पिज़्ज़ा पे यूज़ करती हूँ एंड सैंडविच पे यूज़ कर सकते हैं। इसका अलग सा टेस्ट आता है एंड बहुत अच्छी लगती है। मैं लेके आई हूँ बेबी कैरेट्स एंड नेक्स्ट मैं लेके आई हूँ आलमंड फ्लावर, इससे मैं अपने मफिन्स बनाती हूँ एंड शॉर्टली आपके साथ शेयर करूँगी वीडियो, बहुत हेल्दी बनते हैं। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ मशरूम्स एंड ये है वेजी बर्गर्स। एंड मैं हमेशा अपना Meal plan पहले कर लेती हूँ, मुझे क्या बनाना है वीक में, उसके अकॉर्डिंग ही मैं ग्रॉसरी करती हूँ। एंड ये मेरे बच्चे लेकर आए हैं डोनट्स एंड Fortinos में variety of donuts, cupcakes मिल जाते हैं। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ ये cheese slice in a white. And next मैं लेकर आई हूँ बंस, इससे मैं बर्गर बनाऊँगी। नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ बेबी क्यूकम्बर्स एंड इसे हम अपने सैलड में मिक्स करके खाते हैं। एंड जी मैं लेकर आई हूँ गार्लिक नान एंड इसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की है कि मैं गार्लिक नान को कैसे यूज़ करती हूँ एंड घर में भी आप बना सकते हो। अगर देखना चाहते हो तो video in description box down below. And जी मैं सबके बन लेकर आई हूँ, मैं घर में सब बनाती हूँ। अगर देखना चाहते हो कि मैं सब घर में कैसे बनाती हूँ then click on a top to watch that video. Next मैं लेके आई हूँ ऑरेंज जूस, हम ओनली ऑरेंज जूस ही पीते हैं, जो प्योर होता है। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ एस्पेरागस एंड इससे मैं मिक्स वेजिटेबल्स बनाऊंगी। एंड मुझे सूप भी बनाना है, शायद मैं इससे कुछ मिक्स करके बना लूँगी। एंड ब्रोकली लेकर आई हूँ, इसको मैं सूप में यूज़ करूँगी। नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ गार्लिक, ऐसे बड़ा सा गार्लिक का मैं ले आती हूँ तो बहुत अच्छा कितने देर तक चल जाता है। नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ ये करेला एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ ग्रीन पेपर्स एंड इसको मैं यूज़ करती हूँ ना पिज़्ज़ा एंड बारबेक्यू करेंगे। एंड नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ जुकीनी एंड इसको आप मिक्स करके बारबेक्यू कर सकते हो। एंड uh, मैं इससे कभी कभी वेजिटेबल्स भी बना लेती हूँ, कभी कभी इंग्लिश भी बना लेती हूँ। नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ सिलेंट्रो धनिया। एंड मैंने भी उगाया है बाहर गाइस, होने ही वाला छोटा छोटा है। जी मैं लेकर आई हूँ वीट्स। एंड गर्मियों में आप ऐसे उगा सकते हो तो आपको फ्रेश फ्रेश मिलता रहता है। एंड नेक्स्ट मैं शॉपर ड्रग मार्ट गई थी, वहाँ से मैं लेकर आई हूँ निविया का लोशन। एंड नेक्स्ट मैं लेकर आई हूँ ये टिंटेड है फेस की सनस्क्रीन सन वार्म एंड ये मिनरल की है एंड ये बहुत अच्छी है एंड इसे ट्राई करना अगर करना चाहते हो, मैं रिव्यू करूँगी आपके लिए। एंड अनदर सन वार्म ये भी मिनरल है एंड ये टिंटेड नहीं है, first one is tinted. Next मैं वर्स्ट की ये लेकर आई हूँ ब्राइटनिंग आई जेल एंड ये क्रीम फॉर्म में भी आती है एंड जेल फॉर्म में भी आती है एंड जो आपको अच्छा लगता है वो ट्राई कर सकते हो। एंड इसे मैं ट्राई करूँगी, ये ए एम पी एम दोनों में आप लगा सकते हो एंड मैं आपके साथ शेयर करूँगी। नेक्स्ट मैं वर्स्ट की ही मॉइस्चराइजिंग जेल क्रीम लेकर आई हूँ, ये green tea extract plus aloe vera का जो लीफ होता है वो इसमें है एंड ये हाइड्रेटिंग क्रीम है एंड इसको मैं ट्राई करूँगी एंड आपके साथ शेयर करूँगी। ग्रॉसरी को मैंने पहले ही क्लीन कर लिया था, मैं विनेगर से क्लीन करती हूँ। अब मैं इसे रख लेती हूँ एंड बाद में हम बनाते हैं लज़ानिया। एंड लज़ानिया भी मेरा बॉयल हो चुका है, मल्टीटास्क वर्क हमारा शुरू हो गया है एंड अब मैं बहुत जल्दी जल्दी इसे बना लूँगी। एंड अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो तो डिटेल में वीडियो भी मैंने बनाई है एंड वो video up on a channel, you can click on a top to watch that video. And मैं ये वेजिटेबल का लज़ानिया बना रही हूँ एंड बस ऐसे आपको लेयरिंग करते रहना है एंड कॉटेज चीज़ यूज़ कर रही हूँ एंड नॉर्मल चीज़ यूज़ करूँगी एंड मेरी जो घर में बनी है सॉस उसे मैं यूज़ करती हूँ, Marinara sause. वो भी वीडियो अप ऑन चैनल है कि मैं घर में Marinara sause कैसे बनाती हूँ। Click on a top to watch that video और check all the videos in my description box down below. So जल्दी जल्दी मेरा काम हो जाता है, ऐसे ही मल्टीटास्क वर्क करते रहें एंड प्लान कर लें जो भी आपको करना होता है, Meal plan कर लें, to do list बना लें, उससे आपका जो काम है बहुत अच्छे से इजीली हो जाता है। एंड इसको मैं बेक करूँगी 425 degree Fahrenheit for 20 to 25 minutes and ये डन हो जाएगा बहुत जल्दी। And here we go in a minutes ये डन हो चुका है गाइस फॉर you and आप इंजॉय कर सकते हो। अगर डिटेल वीडियो देखना चाहते हो तो link in my description box down below.
Okay guys, grocery सब कुछ रख दिया मैंने। आज मुझे मैंगोज़ मिले हैं Fortinos से, मैं बहुत हैप्पी हूँ। वो ऐसे केस नहीं लेकर आते थे पहले एंड आप ओपन ले सकते थे 2 3 like that, so individual pieces. तो अब मैं लेकर आई हूँ केस, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं 3 लेकर आई हूँ वहाँ से एंड बहुत अच्छे हैं। So hope you like today's video. If you like this video, like, comment and share, and I will see you in another coming video. Until then, take care guys and bye.